हेलो गाइस, वीडियो हम देखेंगे किस तरीके से आप अपनी विंडो पर MySQL को इंस्टॉल कर सकते हो एंड आपकी विंडो चाहे कोई सी भी हो, चाहे 11 हो, 10 हो या 7 हो। एंड आपको सबसे पहले अपना ब्राउजर ओपन कर लेना। यहाँ पर आपको टाइप करना MySQL community server and इसके बाद आपको इस लिंक पे क्लिक करना और यहाँ पर आपको गो टू डाउनलोड पेज पे क्लिक करना एंड यहाँ पर आपको इसे इंस्टॉल डाउनलोड कर लेना 437। देख सकते हो यहाँ पर इसका वर्जन है 8.0.32। डाउनलोड पर आपको क्लिक करना। जैसा डाउनलोड पर क्लिक करोगे आपको इस तरह का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर आपको no thank just my start my download पर क्लिक करना है। यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। मैंने कर लिया तो मैं इसे पॉज कर देता हूँ। मैं यहाँ पर डाउनलोड में दिखाऊँ आपको, तो मैंने कर लिया। मैं इसे ओपन करता हूँ 8.0.32। तो ऐसे इस पर डबल क्लिक करना, आपको इस तरह का इंटरफेस शो होगा। तो गाइस यहाँ पर आपको 5 मोड मिलेंगे, आपको कौन सा करना है तो आप डब, अगर एक बिगनर तो डेवलपर डिफॉल्ट कर लो। यहाँ पर आपको जो भी काम की फाइल्स होती हैं वो यहाँ पर आपको मिल जाती हैं। तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना और इसके बाद आपको इसे नेक्स्ट कर देना और इसके बाद आपको यहाँ पर इतनी फाइल आपको मिलेंगी। MySQL server मिलेगा, वर्कबेंच मिलेगी, शेल मिलेगी, राउटर है और पाइथन का कनेक्टर, ये इस कनेक्टर्स मिलते हैं, सी प्लस प्लस सब आपके काम के होते हैं। तो आपको इसे कर लेना, एग्जीक्यूट कर देना इसे। एंड आफ्टर that आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना और इसके बाद आपको एग्जीक्यूट कर देना। एंड इसके बाद आपको नेक्स्ट करना और इसके बाद आपको नेक्स्ट करना एंड नेक्स्ट करना और इसका नेक्स्ट करना। यहाँ पर आपको पासवर्ड बनाना। गाइस अगर यहाँ पर आपको पासवर्ड बनाने का ऑप्शन नहीं आ रहा, यहाँ पर आपको आ रहा है करंट root password, तो उसकी, उसे आप किस तरीके से फिक्स कर सकते हो उसकी वीडियो मैंने बना दी है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप उसे देखकर अपनी इस प्रॉब्लम को फिक्स कर लेना। एंड यहाँ पर हम पासवर्ड बना लेते हैं, इसके बाद नेक्स्ट करेंगे और इसके बाद आपको नेक्स्ट करना और नेक्स्ट और आपको एग्जीक्यूट कर देना।
एंड आपको फिनिश पे क्लिक करना और नेक्स्ट करना और फिनिश कर देना और नेक्स्ट, और यहाँ पर आपको पासवर्ड डाल के चेक करना है, ठीक है। आपको नेक्स्ट करना और एग्जीक्यूट कर देना, फिनिश पे क्लिक करना है और फिनिश। यहाँ पर आपका ये MySQL workbench ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगी और इसे आपको यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर पासवर्ड डालोगे, ओके करोगे। तो गाइस MySQL workbench क्या है, यहाँ पर आप और ये ग्राफिकली यूजर इंटरफेस है, यहाँ पर आप ग्राफिकली क्वेरी एग्जीक्यूट कर सकते हो। लाइक जैसे मुझे कोई database क्रिएट करना है तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर और इस जगह, और एक database यहाँ से क्लिक क्रिएट कर लूँगा। यहाँ से कॉलेज नाम से मैं database क्रिएट कर लेता हूँ, अप्लाई करता हूँ और अप्लाई। तो यहाँ देखोगे आपकी एक कॉलेज नाम से database क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर आप विदाउट क्वेरी के database क्रिएट कर सकते हो, टेबल क्रिएट कर सकते हो और यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर टेबल क्रिएट कर सकते हो। इस तरीके से क्लिक करोगे क्रिएट टेबल, तो ये होता है ग्राफिकली यूजर इंटरफेस। और अगर आप एक प्रोग्रामर हो तो आप ग्राफिकली यूजर इंटरफेस का ज़्यादा यूज़ मत करो, आपको क्वेरी का ज़्यादा यूज़ करना है। तो मैं इसे यहाँ से हटा देता हूँ और इसके बाद मैं इसे डोंट सेव करके वापस आ जाता हूँ और इसे भी यहाँ से काट देता हूँ। अब यहाँ पर हम इसे मैं यहाँ से काट देता हूँ, एग्जिट कर देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप देखोगे कि आपको किस चीज़ पर ज़्यादा वर्क करना है, तो आपको Command-Line, तो आपको यहाँ पर टाइप करना है MySQL Command-Line, इस तरीके से आपको ओपन होगा ये। और यहाँ पर आप पासवर्ड डालोगे और अपने जो MySQL server उससे कनेक्ट हो जाओगे। यहाँ पर आपको जैसे भी database को शो करना है तो शो डेटाबेसेस इस तरीके से आप इंटर करोगे तो यहाँ पर आपको database दिख जाएंगे। कॉलेज नाम का database हमने क्रिएट किया था अपने MySQL workbench में, जो कि ग्राफिकली यूजर इंटरफेस और, और ये वाले जो database हैं इसमें बने बनाए आते हैं। तो आप ज़्यादातर यूज़ करना Command-Line का, क्वेरी को एग्जीक्यूट करना। अगर आप एक प्रोग्रामर हो, आप लैंग्वेज के साथ वर्क करना चाहते हो database में, तो आप ज़्यादातर क्वेरी का यूज़ करना। हाँ, MySQL workbench को भी सीखना आप, जैसे यहाँ पर आपको ये ऑप्शन आ गया होगा MySQL, MySQL workbench, इस तरीके से इसे ओपन करोगे तो ये ओपन हो जाएगी। यहाँ पर इस तरीके से पासवर्ड डालोगे और अपने MySQL database से कनेक्ट हो जाओगे आप। यहाँ से आप एज अ ग्राफिकली ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको ले चलता हूँ और यहाँ पर आप देखोगे कि जो अपना आपका MySQL server होता है, आप उसमें दो तरीके से ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो। पहला तो है MySQL Command-Line के थ्रू। इससे क्या होता है कि आप कमांड के थ्रू लाइक क्वेरी के थ्रू आप ऑपरेशन परफॉर्म करते हो, और दूसरा MySQL workbench के थ्रू। तो इसमें क्या करते हो कि आप एज अ ग्राफिकली, जैसे मैंने आपको बताया था, आप ग्राफिकली टेबल क्रिएट कर सकते हो, एज अ डेटा इंसर्ट करते हो, कर सकते हो उसमें। और MySQL Command-Line में आप क्वेरी के थ्रू ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो MySQL server में। तो गाइस इस video में इतना ही। अगर ये video आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thanks for watching guys.